Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. Festival season start हो गया है तो आप इस टाइम पे आप कुछ हेल्दी घर पे बनाएँ और सबको पसंद आए, कम मेहनत में बन जाएगी, ऐसी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ। और ये इस वीडियो में मैं सारी टिप्स दूँगी जिससे कि आपका भी जो ये छेना पाई है ना, या रसमलाई बोल लीजिए, जो भी बोल लीजिए, एकदम परफेक्ट बने। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इसी से हमें काम करने की मोटिवेशन मिलती है। और यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिया है अब एक लीटर दूध। तो एक लीटर मेरे पास ये गाय का दूध है। इसका फ़ैट मैंने नॉर्मली जो ऊपर की मलाई रहती है ना, वो निकाल दी है। आप फ़ैट के साथ में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे फ़ैट निकाल दिया, ज़्यादा घी हमें नहीं चाहिए इसके लिए। अगर आपके दूध में फ़ैट कम है तो आप मत निकालें। उसको मैंने उबाल लिया है और यहाँ पे हम इसका एक पानी रेडी कर रहे हैं। तो एक कलछी जो मेरा है ना, एक बड़ा चम्मच भर के सिरका मैंने लिया है, विनेगर, और उसी उतना ही हमें पानी लेना है, नॉर्मल पानी। इन दोनों को हम मिला के इसका एक लिक्विड तैयार कर लेंगे, जिसको हम अपने दूध में डालेंगे। आपका छेना परफेक्ट फटेगा। डायरेक्ट आप एक झटके में पूरा का पूरा विनेगर सिर्फ मत डालिएगा, उसको झटका लगेगा तो अच्छे से नहीं फटेगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसको मिलाइए। एक उबाल आने के बाद आप बंद कर दीजिएगा दूध को। उसके बाद इसमें डालिएगा थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से। और इसको बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स मत कीजिएगा, नहीं तो आपके जो छेना है ना वो छोटे-छोटे छोटे-छोटे टुकड़े में बढ़ जाएँगे। एक थक्का सा जो छेना फटता है ना, उसका जो रसमलाई या रसगुल्ला या जो भी बनाइएगा बहुत अच्छा बनता है। तो ये आपका पहला टिप्स है। दूध को फाड़ते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है, बहुत जल्दी जल्दी इसको मिक्स नहीं करना है और सिर्फ विनेगर का यूज़ नहीं करना, साथ में पानी का यूज़ करना है। नींबू से भी आप फाड़ सकते हैं, उसमें भी पानी मिलाना पड़ेगा आपको। उसके बाद जब छेना फट जाएगा, इसको दो मिनट के लिए उसी में छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप इसको छान लीजिएगा और उसके बाद तुरंत ही आप इसको ठंडे पानी से धो लीजिएगा। तो इस तरीके से आपको धोना है। आपका जो छेना है अच्छा भुरभुरा वाला बनना चाहिए, उससे आपका जो रसगुल्ला रसमलाई बहुत अच्छा बनता है।
इसके बाद हम इसके पानी को अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो आपको धोना इतना है कि इसमें कोई भी खटास नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो आपका जो भी छेने की मिठाई बनाइएगा उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। जितना हो सके उतना इसको निचोड़ लीजिए। अगर रहे तो, अगर नहीं अच्छे से निचोड़ाता है वो, तो आप इसको पाँच दस मिनट के लिए किसी हैवी बर्तन के नीचे रख दीजिए, तो उससे एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कप चीनी लिया है कुकर में। आप कोई भी पतीले ले, लेकिन कुकर में भी गहराई अच्छी होती है तो इसमें भी अच्छी बनती है। इसमें मैंने चार कप पानी डाल दिया है। एक कप में चार कप आप पानी डाल दीजिएगा, क्योंकि हमें पतला चाशनी चाहिए, उसी में हम छेना को पकाएंगे। हमारा ये छेना भी रेडी हो गया है। हमें बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, थक्का जैसे जैसे पनीर हम बनाते हैं उस तरीके से इसको नहीं करना, हल्का सा मॉइस्ट होना चाहिए ये। तो पाँच दस मिनट में अगर आप इसको किसी हैवी बर्तन के नीचे रखिएगा तो हो जाएगा ये, उससे ज़्यादा आपको नहीं रखना। आप चाहे तो सिर्फ निचोड़ के भी ले सकते हैं।
इसको अच्छे से हथेलियों से हम इसे मिक्स करेंगे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट बस लगेगा। हथेलियों से दबाते हुए इसकी जो हल्के हल्के दाने होते हैं ना, उसे हमें बस ख़त्म करना है। और देख रहे हैं हल्का सा ये चिपक भी रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इस तरह छुड़ाएंगे पूरा का पूरा बर्तन का निकल के एक लोई बन जाएगा। कभी-कभी ही ये पनीर चिपकता है थाली पे, कभी-कभी तो बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। इसको आप इस तरह से गूँथने के बाद दो तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दें। उसके बाद एक बार और मसलें और इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लें। तो अगर आप घर पे बना रहे हैं ना कभी भी रसगुल्ला या कुछ भी, तो जितना छोटा हो सके उतना छोटे साइज़ का बनाइएगा, तो इसका शेप बना रहेगा। जब आप इसको बॉईल कीजिएगा चपटा नहीं होगा और अच्छा बनेगा। तो छेना पाई के लिए ना छोटे-छोटे छेने की ज़रूरत पड़ती है, बहुत छोटे-छोटे। तो यहाँ पे छोटे-छोटे मैंने इसे लोई कर लिया और उसके बाद चाशनी जो हमारा है वो अच्छा गर्म है, उबलता हुआ चाशनी में हम एक एक करके इसको डालेंगे। अगर आप बड़े साइज़ का छेना बना रहे हैं ना तो उसमें एक दिक्कत होती है कि चाशनी काफ़ी ज़्यादा बनानी पड़ेगी आपको भर के, और उसी हिसाब से वो बॉल फूलेगा। और इतनी होनी चाहिए कि उसमें जब हमारा छेना रहे ना तो वो ऊपर तक वो मतलब घूमते रहे, बैठ नहीं जाए नीचे तले में जाके, तब जाके आपका छेना जो है गोल गोल बनेगा। अगर आप छोटे साइज़ का बनाते हैं तो कम चाशनी में भी बन जाएगी। इसको हमें बीस मिनट के लिए पकाना है, कम से कम बीस से पच्चीस मिनट के लिए। लगे कि चाशनी हल्का सा गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें गर्म पानी करके साइड से डाल दें और उसके बाद इसको पका लें। उसको उसी में रहने दीजिएगा, जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छा बना है ये। अब उसको साइड में रखते तब तक हम इसकी एक दूध रेडी कर लेते हैं छेना पाई को डिप करने के लिए। तो यहाँ पे आधा लीटर मैंने दूध लिया है, इसको अच्छे से खौला लिया है मैंने, उबाल लिया है। इसमें हम थोड़ा सा केसर डाल देंगे, केसर से इसमें कलर बहुत अच्छा आ जाता है, फ्लेवर भी आता है। इसमें हम जल्दी गाढ़ा करने के लिए दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर डाले हैं और थोड़ा सा मैं इसमें कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। मिल्क मेड जिसको बोलते हैं, एक से दो चम्मच वो डाल दीजिए। और एक चुटकी मैंने हल्दी डाला है, मैं इसमें कोई भी कलर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। इसके लिए दो चम्मच चीनी डाला, चीनी आप अपने अकॉर्डिंग डालें। इसको आधा खौला लें, जितना था क्वांटिटी उसका आधा। उसके बाद इसको ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद इसमें आप चाशनी में से इसको निकालिए छेना पाई को और उसको दूध में डालते जाइए। आप देख रहे हैं कितना सॉफ्ट है। तो अगर आप छोटा बनाते हैं ना तो इसी तरीके के गोल गोल एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगे। बड़ा सा साइज़ का अगर हम बनाते हैं ना थोड़ा सा वो चपटा होने का डर रहता है, तो घर पे बना रहे हैं तो छोटी वाली बना लें। ऊपर से आप इसमें थोड़ा सा पिस्ता और बादाम की गार्निशिंग करें और इसे फ्रिज में रख दें दो तीन घंटे के लिए और उसके बाद ठंडा ठंडा सर्व करें। सभी को बहुत पसंद आएगा। तो इस दिवाली के टाइम पे बिना मिलावट का घर पे ये टेस्टी सा मिठाई बनाइए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।